पिछले कुछ सालों में मेडिकल सेक्टर में रोबोट का इस्तेमाल काफी बढ़ गया, लेकिन मेडिकल सर्जरी में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोट का इस्तेमाल अब आम होता जा रहा है। रोबोट की मदद से अब मुश्किल से मुश्किल माने जाने वाले ऑपरेशन को आसानी और सटीकता से किया जा रहा है। ऐसा ही कुछ कारनामा जापान की कंपनी सोनी ने किया। हाल ही में सोनी ने ऐसे ही एक माइक्रो सर्जरी रोबोट बनाकर दुनिया भर के मेडिकल एक्सपर्ट्स को हैरानी में डाल दिया। वैसे तो जापान की ये इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी सोनी को टीवी, वीडियो गेम और लैपटॉप बनाने के लिए जाना जाता है, लेकिन बहुत कम लोगों को यह पता होगा कि जापान की ये कंपनी मेडिकल फील्ड में इस्तेमाल होने वाले रोबोट्स बनाने का काम भी करती है। हाल ही में सोनी ने एक ऐसा ही रोबोट बनाकर तैयार किया जिसकी मदद से मुश्किल और जटिल माने जाने वाली माइक्रो सर्जरी करना आसान हो जाएगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, सोनी का यह रोबोट किस तरह से एक छोटे से दिखने वाले मक्के के दाने पर कितनी आसानी से सर्जरी करता दिख रहा है। दरअसल इस रोबोट को सुपर माइक्रो सर्जरी के जटिल क्षेत्र में सहायता करने के लिए डिजाइन किया गया। मेडिकल क्षेत्र में इस तरह की सर्जरी को एक अत्याधुनिक मुश्किल माने जाने वाला काम माना जाता है, जिसमें surgeon बेहद छोटी रक्त वाहिकाओं और नसों पर ऑपरेशन करते हैं, जिसके लिए surgeon को बहुत ध्यानपूर्वक और स्थिर हाथों की जरूरत होती है। इस काम में surgeon अत्यधिक सटीकता सुनिश्चित करने के लिए अक्सर माइक्रोस्कोप के तहत ऑपरेशन करते हैं। ये रोबोट टेली ऑपरेशन उपकरण सर्जनों को अपनी दृष्टि बढ़ाने और हाथ की गति को कम करने की अनुमति देते हैं, जिससे डॉक्टर्स को सर्जरी करने में आसानी होती है। सोनी का ये microsurgery robot कई उच्च तकनीकों से लैस है। इस रोबोटिक डिवाइस में surgeon द्वारा नियंत्रित एक टेबल टॉप कंसोल शामिल है। कंसोल पर surgeon जो भी आदेश देता है वो रोबोट की बाह के सर्जिकल उपकरण की नोक पर स्केल डाउन गतिविधियों में बदल जाता है। रोबोट कंसोल से नियंत्रित कर रहे surgeon की उंगलियों के इशारों पर काम करता है। इसके छोटे और वजन में हल्के होने के कारण मानव उंगलियों के मुकाबले आसानी से सर्जरी करने में सफल होगा।